नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। कल से हम लोगों ने संस्कृत की क्लासेस स्टार्ट करी और कल अब हम लोगों का इंट्रो बैच था मतलब इंट्रो क्लास थी। और इंट्रो क्लास में आज से हम लोगों ने सोचा कि कल से कि चलो संस्कृत जो सीटेट वाले बच्चे हैं उनके लिए कुछ सीटेट का मटेरियल या जो संस्कृत का मटेरियल है सीटेट के लिए, यूपी टेट के लिए वो उपलब्ध कराया जाए। तो जैसे हम लोगों ने कल इंट्रो क्लास में देखा कि भाई संस्कृत कैसे क्या हो बना, व्याकरण शब्द कैसे बना हम्म। और आज हम लोग अपने विषय में प्रवेश करेंगे, कहाँ से प्रश्न बनेंगे, कैसे प्रश्न बनेंगे, क्या होगा, कहाँ से प्रश्न आते हैं, तो ये सारी चीज़ों का आप धीरे धीरे जब आप संस्कृत पढ़ेंगे, संस्कृत समझेंगे तो जानेंगे। जैसे हम लोग हिंदी पढ़ते हैं तो हिंदी किसी भी सब्जेक्ट को या किसी भी भाषा को पढ़ने के पहले हम उसकी वर्णमाला को पढ़ते हैं, है ना। ऐसे ही हमारी संस्कृत भाषा में जो वर्णमाला है वो मात्र चौदह महेश्वर सूत्रों में बता दी गई। कितने महेश्वर सूत्रों में? चौदह महेश्वर सूत्रों में। और उन चौदह महेश्वर सूत्रों से ही आज हम लोग अपनी क्लास का शुभारंभ करेंगे, हम अपनी क्लास का इस क्लास को स्टार्ट करेंगे, ठीक। तो बेटा देखते हैं हम लोग, देखो ये भले क्लासेस छोटी छोटी रहें लेकिन इसमें आप लोगों को उतना मटेरियल, इनफ मटेरियल मिल जाएगा जो आप लोगों को परीक्षा में हेल्प कर सके, ठीक। तो देखते हैं जब हम चौदह महेश्वर सूत्र पढ़ते हैं तो महेश्वर सूत्र में हमारा क्या होता है, एक मिनट, कलर ले लेते हैं, इसमें कोई ब्लैक ब्लैक ही नहीं चल पाएगा, ठीक, वाइट वाला ले लेते हैं, ठीक। देखो बेटा महेश्वर सूत्र से ही शुरुआत होती है। भाई अगर हम किसी भी भाषा में प्रवेश करना चाहते हैं तो हमें उसकी वर्णमाला पता होनी चाहिए, है ना, वर्णों का ज्ञान होना चाहिए, तभी तो हम उसमें प्रवेश करेंगे। तो यहाँ पर जो वर्णमाला है उसमें चौदह महेश्वर सूत्र बताए गए। तो महेश्वर सूत्र कौन कौन से हैं?
महेश्वर सूत्र, इन्हीं को हम माहेश्वर सूत्र भी कहते हैं, प्रत्याहार सूत्र भी कहते हैं, ठीक, चतुर्दश सूत्र भी कहते हैं, क्योंकि इनकी संख्या कितनी है? चौदह है। तो महेश्वर सूत्रों की संख्या कितनी है? चौदह महेश्वर सूत्र हैं। आज हम लोग महेश्वर सूत्र लिख के देखते हैं। सबसे पहले आ ई उ ड़ रि रि क ए ओ ग ऐ औ च। ठीक। देखो बेटा, ये हो गए आपके चौदह महेश्वर सूत्र। कौन कौन से? नंबर एक आता है आ ई उ ड़, फिर रील रिक, ए ओंग, ऐ औच, हयवरट, ल ड़, ई मंगलनम, झ भ ई, ठीक। फिर घ ढ ध श, ज ब ग ड द श, ख फ छ ठ थ च ट तव, क प य, श श श र और ह ल। तो देखो, इनको अगर ये कंठस्थ हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हो पा रहे हैं तो भी आप इनकी विशेषता समझ लो, इनकी उपयोगिता समझ लो। हो सकता है जब आप ज़्यादा बार इनका प्रोनाउंसिएशन करेंगे या पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएंगे। ठीक, होता क्या है कि जो हमारी अष्टाध्यायी में जब वर्णमाला, ये जो वर्णमाला का क्रम बताया गया, जो वर्णमाला है, चौदह महेश्वर सूत्रों में पूरी वर्णमाला हमारी समाहित है। कैसे, उसके बारे में देखते हैं हम लोग। जैसे आ, ई, उ, री री। देखो ये जो अंत्य अक्षर होते हैं, एसाम अंत्याह इता, इनके जो अंत्य वर्ण हैं वो कैसे होते हैं? इत संज्ञक होते हैं, है ना। क्वेश्चन यही तो है, एश जो अभी हमने बताया कि इनके जो अंत्य वर्ण है, एशाम अंत्याह इता, इनके जो अंत्य वर्ण हैं वो कैसे माने जाएं, वो कैसे समझे जाएं, तो बताया गया, बोले कि इनके जो अंत्य वर्ण हैं वो इत संज्ञक माने जाएं। इत संज्ञक माने जाने का मतलब क्या हुआ कि भैया इनकी इत संज्ञा हो जाएगी, मतलब ये हट जाएंगे, है ना। तो फिर इनका प्रयोग किया क्यों, मतलब प्रयोग क्यों किया गया? अब प्रयोग करने का मतलब ये हुआ कि भैया यही तो है, अगर ये कहीं नित संज्ञक हैं हट जाएंगे, तो बोले फिर लिखे क्यों गए? तो लिखे इसलिए गए क्योंकि हम प्रत्याहार बनाने के लिए इनका प्रयोग करेंगे, है ना। जैसे आपको अक प्रत्याहार बनाना है, आ और आपका ये का है यहाँ पर, तो अब अगर कितना आ, हमारी व्याकरण कितना मतलब यहाँ पर शॉर्टकट या कितना मॉडर्न थी उस टाइम भी या अभी भी, जैसे कहा गया कि आपको आ, ई, उ, री और री बोलना है, कौन कौन से पांच अक्षर बोलने हैं, आ, ई, उ, री और री। तो अब इनको आप बार बार आ, ई, उ, री, री ना कह के सीधा आप बोल दोगे अक। कैसे? क्योंकि आ से स्टार्ट किया, ई, उ, णा की इत संज्ञा हो गई, नहीं लेंगे, री री ले लिया और का को छोड़ दिया, मतलब का के बीच, इनके बीच जो भी जो भी सब वर्ण आएंगे वो सब हमारे अक प्रत्याहार के अंतर्गत होंगे। ठीक, तो कहने का मतलब ये हुआ कि यहां पर जो हम प्रत्याहार बनाते हैं तो प्रत्याहार के निर्माण के लिए, ठीक, प्रत्याहार के निर्माण के लिए हमने इनको क्या किया, इत संज्ञक वर्णों को लेना पड़ा, है ना। अब देखो यहां पर होगा क्या कि जो हमारा ये दो सूत्रों के जो भी वर्ण हैं वो किसमें आ जाएंगे, तो वो बेटा मूल स्वर में आ जाएंगे। किसमें आ जाएंगे? मूल स्वर में। आ, ई, उ, री री। देखो अब हिंदी से रिलेट ना करना इसको, अब तुम हिंदी की भी माता श्री को पढ़ रहे हो, ठीक, तो हिंदी से रिलेट ना करना कि सर वहां पर री नहीं होता, री होता नहीं, मतलब दीर्घ री नहीं है, यहां सब कुछ मिलेगा। तो यहां पर क्या होगा कि अब यहां पर सिर्फ आ कह दिया, क्या बोल दिया, सिर्फ आ कह दिया। सिर्फ आ कहने का मतलब समझते हो? अब तुम्हारी हिंदी में बता दिया गया ह्रस्व आ और दीर्घ आ, लेकिन यहां पर सिर्फ ह्रस्व आ और दीर्घ आ ही नहीं है। इन आ का मतलब है ये ह्रस्व आ भी, दीर्घ आ भी, प्लुत आ भी, अनुनासिक आ भी, निरनुनासिक आ भी, समझ लो, उदात्त आ भी, अनुदात्त आ भी, स्वरित आ भी। तो ये सारी चीजें आपकी इसमें है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ ये हमारे मूल स्वर हैं, इनके अब भेद पढ़ेंगे तब हम पाएँगे कि ह्रस्व है, दीर्घ है, प्लुत है, उदात्त है, अनुदात्त है, स्वरित है, अनुनासिक है, निरनुनासिक है है ना? तो आपकी हिंदी में क्या है? दो दो हैं, ह्रस्व आ और दीर्घ आ। यहाँ पर देख लो कितने भेद हैं, है ना? तो ऐसे करके कई कई भेद हैं। अब देखो, आ के तो अठारह भेद बताए गए, है ना? री के बारह भेद, क्योंकि री का दीर्घ नहीं होता, अब वो जितने भेद होते हैं वो भेद भी बताए जाएँगे। क्लासेस में आप लोगों को भेद भी बताए जाएँगे। तो आप लोग ये समझो कि आ, ई, उ, री और री, ठीक? अच्छा अब देखो, इसमें हमारे क्या हैं? इसमें हमारे बेटा संयुक्त स्वर हैं। कौन से स्वर हैं? संयुक्त स्वर हैं या इन्हीं को हम मिश्रित स्वर भी बोलते हैं, ठीक? इसके बाद देखो, या, व, रा और ला, ये हमारे कैसे हो गए? अंतस्थ व्यंजन हो गए। अंतस्थ के बाद देखो, ये हमारे पंचमाक्षर आ गए। पंचमाक्षर आते हैं कि नहीं? काखा का गांगा पढ़ो, पंचमाक्षर, ठीक, ये पंचमाक्षर हो गए। यहाँ पर ये दोनों और ये देखो, तीन ये हो गए, दो ये हो गए, ये क्या हो गए? चतुर्थाक्षर हो गए। ये देखो ज ब ग ड द, ये हमारे कैसे हो गए? ये तृतीयाक्षर हो गए, ये द्वितीयाक्षर हो गए, यहाँ तक, यहाँ तक, एक दो तीन चार पांच, यहाँ तक बेटा ये द्वितीयाक्षर हो गए। और ये जो दो बचे ये प्रथमाक्षर हो गए। बाद में हमारा ये शा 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 और हा, तो ये हमारे कौन से हो गए? ऊष्म हो गए। तो देखो सीरियल से तो है सब, पहले स्वरों का विभाजन हो गया, स्वर हो गए, मूल स्वर, संयुक्त स्वर, इसके बाद हमारे अंतस्थ हो गए क्योंकि इनको मध्य स्वर बोला जाता है। ये कैसे होते हैं? अर्ध स्वर भी तो होते हैं, ये अर्ध स्वर होते हैं इस वजह तो। अब क्यों अर्ध स्वर बोला गया? तभी तो, क्योंकि व्यंजन और स्वरों के इनको मध्य में रखा गया। समझना चीज को, स्वर और व्यंजन के मध्य में रखा गया, इसी वजह से तो ये अर्ध स्वर कहलाए, ठीक।
तो ये अर्धस्वर हो गए। इसके बाद हमने पंचमाक्षर लिखा, फिर चतुर्थाक्षर आया, तृतीयाक्षर आ गए, द्वितीयाक्षर आ गए और फिर प्रथमाक्षर आ गए। बाद में हमारे ऊष्म बचे, ऊष्म व्यंजनों को रख दिया गया। ठीक? अब देखो, जब हमारे ऊष्म व्यंजन आ गए तो अब देखो, यहाँ पर होता क्या है, महेश्वर सूत्र से ये अगर प्रश्न आ जाए कि महेश्वर सूत्रों की संख्या कितनी है तो महेश्वर सूत्रों की संख्या चौदह है। ठीक? इसके बाद चौदह महेश्वर सूत्रों को ऐसे कैटेगराइज करके लिखा गया, पहले मूल स्वर आ गए, संयुक्त स्वर आ गए, अंतस्थ आ गए, पंचमाक्षर, चतुर्थाक्षर, ऐसे करके सब आ गया सीरियल से। ठीक, इसके बाद इसके बाद हम लोग देखते हैं कि प्रत्याहार। तो इन्हीं महेश्वर सूत्रों से किनका निर्माण किया जाता है? प्रत्याहार का। प्रत्याहार पढ़ने के पहले आप पहले ये समझ लो, स्वर, व्यंजन, ऊष्म और अंतस्थ, ये चार प्रकार के वर्ण हैं। ठीक, देखो स्वरों में आपके नौ स्वर माने गए, नौ वर्ण, नौ स्वर माने गए। संस्कृत में कितने स्वर वर्ण हैं? नौ स्वर। व्यंजन व्यंजन ये सब मिला के कितने हो जाते हैं? तो व्यंजन में तो ऊष्म और स्पर्शी, ये तीनों हमारे किसमें आ जाएंगे? व्यंजन में आ जाएंगे। ठीक, और संयुक्त को भी मान लिया जाता है, लेकिन संयुक्त को हम ऐड नहीं करेंगे क्योंकि संयुक्त इन्हीं से मिलके बने हुए होते हैं। तो देखो स्वर नौ हैं, प्रश्न आ जाए संस्कृत में स्वरों की संख्या कितनी है, तो बेटा कितनी बताओगे? नौ। देख लो, आ, ई, उ, री, री, ए, ऐ, ओ, औ। देखो गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ है कि नहीं है? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अब होता क्या है कि बाकी भेद तो सभी के होते हैं, है ना, आ का भी भेद है, ऊ का भी है, लेकिन चलो अगर आ के बाद हम दीर्घ आ ले रहे हैं, ई के बाद दीर्घ ई ले रहे हैं, और तो इसमें हो क्या जाता है कि री का दीर्घ होता नहीं है। कुल यहां पर अगर कुल स्वर वर्ण पूछ ले, कुल स्वर वर्ण, तो देखो ये ह्रस्व आ दीर्घ आ, ह्रस्व ई दीर्घ ई, ह्रस्व उ दीर्घ उ, ठीक, री, इसके बाद दीर्घ री भी तो हो जाएगी, है ना, इसके बाद री हो जाएगी। कितने हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ।
ए, ऐ, ओ और औ। कितने हो गए देखो? चार और पाँच, चार, नौ, चार, तेरह। तो कुल अगर पूछ ले तो कुल में तेरह करोगे, लेकिन अगर ये आपसे बेसिक सिंपल सा क्वेश्चन कर ले कि संस्कृत वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है तो आप नौ के आगे ना बढ़िएगा, क्योंकि ये आपका ये नहीं मान्य होगा, ये नहीं मान्य होगा, ये दीर्घ ऊ नहीं मान्य होगा, ठीक, और ये वाली। तो यही चार हट जाएँगे तो वही चार हटा दो तो भैया मात्र जब चार हटा दोगे तो ये नौ बचेगा। तो नौ स्वर वर्ण माने जाते हैं, ठीक। मूल स्वर कितने हैं? तो मूल स्वर आप कैसे बताओगे? मूल स्वर आपके जो हैं वो अक प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले आपके मूल स्वर हैं, ठीक। मूल स्वर में कौन कौन से आ जाते हैं? मूल स्वर में आपके आ, ई, उ, री और री, ये आपके मूल स्वर हैं। मूल स्वरों की संख्या कोई पूछ ले तो पांच है, और मूल स्वर कितने हैं? पांच, ठीक। स्वर कितने हैं तो नौ, कुल स्वर कितने हैं तो कुल स्वर आप तेरह बताओगे। अब ये प्रश्न की प्रकृति के ऊपर है कि कुल स्वरों की संख्या कितनी है, संस्कृत वर्णमाला में कुल कितने स्वर हैं तो तेरह हैं, ठीक। अच्छा, अब बेटा ये देख लो आप लोग एक बार, चलो ये लिखा रहने दें, मूल स्वर, स्वर और कुल स्वर, ठीक। अब जो मूल स्वर है इसके बाद देखो दीर्घ स्वर, यही परिवर्तन हो गया यहाँ पर। स्वरों को भी पहले आज हम स्वर समझ लेते हैं, व्यंजन बाद में समझते हैं, पहले स्वर देख लेते हैं। स्वर, तो स्वर बेटा कितने हैं? देखो पहला तो मूल स्वर, दीर्घ स्वर और संयुक्त स्वर, ठीक। मूल स्वर में हमारा अक प्रत्याहार आ जाता है, ठीक। इसमें कौन सा आ जाता है? देखो इसमें आप क्या आ जाएंगे, दीर्घ आ, दीर्घ ई, दीर्घ उ और दीर्घ री, चार। अक में कितने आ गए? पांच, आ, ई, उ, री और री, ठीक। ऐसे बिल्कुल तुम लोग भी ना बना देना, री ऐसे है, ठीक। संयुक्त में बेटा ए, आई, ओ और औ, या ए ओ आई ओ ऐसे कर सकते हो, ठीक। ऐसे लिखो सीरियल से, जैसा हमारा महेश्वर सूत्र में था, ए ओंग आई औच, ठीक। अब देखो संयुक्त स्वर में कैसे, क्योंकि आ और ई से मिलके ही तो ए बना, इसके बाद आ या दीर्घ ई से मिलके हमारा ये वाला ए बना, ठीक, ये वाला ओ हमारा कैसे बना, आ और उ से, तो इस वजह से इनको आ या बड़ा आया बड़ा ऊ, इनसे हमारा औ बन गया। तो इस वजह से इनको क्या बोल दिया गया? संयुक्त स्वर बोल दिया गया। क्या बोल दिया गया? संयुक्त स्वर बोल दिया गया। अच्छा मूल स्वर की संख्या पूछ ले तो पाँच है, दीर्घ स्वर चार हो गए, संयुक्त स्वर भी चार हो गए, पाँच चार नौ चार तेरह। तो अगर कुल की बात पूछे टोटल, तभी आप तेरह करिएगा। वैसे कहा जाए कि स्वरों की संख्या कितनी है तो मात्र कितने हो जाएँगे? ये चार बीच वाला नहीं रहेगा। ठीक, ये दोनों ऐड कर दिए जाएँगे, पाँच चार नौ। समझ में आया? अब देखो स्वर के भेद कितने हैं, तो स्वर तीन प्रकार से, उच्चारण के दृष्टि से स्वर के तीन भेद हैं। उच्चारण की दृष्टि से स्वर के तीन भेद कौन कौन से? हाँ, उच्चारण की दृष्टि से देख लो उदात्त, अनुदात्त और स्वरित। इसके बाद मात्रा की दृष्टि से देख लो उदात्त, अनुदात्त और स्वरित। मात्रा की दृष्टि से देख लो, मात्रा की दृष्टि से तो बेटा एक मात्रिक, तो एक मात्रिक को ह्रस्व बोलेंगे, दीर्घ और प्लुत। ठीक, देखो इसके लिए बताया जाता है एक मात्रिक, एक मात्रिक के लिए देखो एक मात्रो भवेद हस्सो, हस्सो, एक मात्रो भवेद हस्सो, द्विमात्रो दीर्घ उच्यते। समझ रहे हो ना? मतलब एक मात्रा वाले क्या होते हैं? भवेत हस्सो, हस्व कहलाते हैं। और द्विमात्रा वाले दीर्घ उच्यते, दो मात्रा वालों को क्या बोला जाता है? दीर्घ बोला जाता है। और त्रिमात्रस्तु प्लुतो गेयो, जो तीन मात्रा वाले हैं वो प्लुत जाने जाएँ। मतलब प्लुत में तीन मात्रा का समय लगता है, तीन मात्रिक होते हैं। और व्यंजन कैसे होते हैं बेटा? तो व्यंजनम चार्ध मात्रिकम। तो जो व्यंजन है वो अर्धमात्रिक होते हैं, तभी व्यंजन के लिए कहा जाता है ना अनवक भवति व्यंजनम, क्योंकि ये बेचारे स्वरों की सहायता के बगैर बोले ही नहीं जा सकते हैं। तो अनवक भवति व्यंजनम, जो व्यंजन स्वरों की सहायता से ही बोले जाएँ, किसी की सहायता से ही बोले जाएँ, वो क्या कहलाते हैं?
व्यंजन कहलाते हैं, ठीक? तो स्वर में हमने आपको बता दिया मात्रा की दृष्टि से, एक मात्रो भवेदस्सो द्विमात्रो दीर्घ उच्यते, त्रिमात्रस्तु प्लुतो व्यंजनम चार्धमात्रिकम। एक मात्रा है तो आ, कैसा है? ह्रस्व है, दीर्घ है, और अगर द्विमात्रा है तो मतलब अब मात्रा मतलब समझ लो, मात्रा मतलब जिनको बोलने में समय लगे, जैसे आ। अब ये जो ये वाला आ बोलोगे तो इसमें क्या है? इसमें दो आ है भाई साहब, तभी तो ये मिलके आ बना है ना, तभी ये मिलके आ बना। तो यहाँ पर ये दो मात्राएँ जुड़ गई तो दो मात्रा हो गए। आ जैसे आनंद लिखा है, आनंद, तो अब यहीं पर केवल ह्रस्व आ होता है ना, अभिनव, आनंद, तो आ में ज्यादा समय लगा। अब जैसे राम बोलना है और ये राम को प्लुत करके बोलना है तो क्या हो जाएगा? राम, है ना। बहुत देर तक हम उस स्वर का वर्ण का उच्चारण कर रहे हैं, आ का राम, तो यहां पर प्लुत स्वर वर्ण का यूज किया गया। तो ऐसे करके मात्रा की दृष्टि से ये तीन प्रकार के हो गए, और उच्चारण की दृष्टि से उदात्त, अनुदात्त और स्वरित, ठीक। उदात्त में क्या होता है? उच्च ही उदात्ता, नीचे ही अनुदात्ता और समाहार स्वरिता। इसमें बताया गया उदात्त में देखो तीन प्रकार से बताए ना, उदात्त, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित। तो जिनका उच्चारण हम कैसे कर रहे हो, देखो उच्च ही उदात्ता, नीचे ही अनुदात्ता और समाहार स्वरिता। जहां थोड़ा ऊंचा बोला जाए, मतलब वर्ण को, उस स्वर को उच्चरित करने में थोड़ा ऊंचा बोला जाए, वहां उच्च ही उदात्ता, नीचे ही अनुदात्ता और समाहार, जहां पर बेस बिल्कुल बराबर हो, सही वैसे बोला जाए, कहीं भी उठाव चढ़ाव ना हो, वहां पर हमारा स्वरित होता है, ठीक। इनका ज्यादातर प्रयोग वेदों में होता था, क्योंकि जब हम आ, मंत्र का उच्चारण करते हैं तो कहाँ हमें उदात्त वर्ण का प्रयोग करना है, कहाँ अनुदात्त स्वर का प्रयोग करना है, है ना, कहाँ समाहार, कहाँ स्वरित का प्रयोग करना है, तो वहाँ इनका प्रयोग होता था। बाकी हम लोगों के यहाँ ऐसे ये ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत का प्रयोग किया जाता है। तो आज बेटा व्यंजन स्वर तक ही रखते हैं, हमारी समस्या आज क्लास ज़्यादा भी टाइम हो रहा है, बीस या बाईस मिनट देखते हैं, लेकिन कल से हम लोग व्यंजन और जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है वो देख लेंगे। प्रत्याहार बनाना बता देंगे, प्रत्याहार कैसे बनाए जाएँगे। और सीटेट के लिए बेसिकली हम लोग पेडागॉजी लेके आएँगे, जिसमें पेडागॉजी से क्वेश्चन आप लोगों को करा सकें, है ना? क्योंकि पेडागॉजी जो भी बच्चे हैं सीटेट वाले, उनको पेडागॉजी में दिक्कत आती होगी, है ना? प्रश्न में तो व्याकरण व्याकरण कहीं से कर लोगे, समझ लोगे, लेकिन पेडागॉजी करवाएँगे, बुक है हमारे पास एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, वो आप लोगों को डिटेल करवा देंगे। तो चलो बेटा मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।